Kashmir में बदलाव आएगा, भाजपा का सुपड़ा साफ होगा। ये Jammu Kashmir की आम अवाम ने मन बना लिया। और कल पीएचई वाले जिस ढंग से लाठीचार्ज किया, मिनिस्टर साहब के पास गए, उनको अगर वहाँ पे होते तो उनसे बात करते, वो अपने ही बच्चे हैं, हम लोग इनके साथ खड़े हैं। हमने को फ्रंट पे आया कांग्रेस लीडरशिप, इन बेरोजगार नौजवान चाहे बीएसएफ वाले हो, सीआईएसएफ वाले हो, इन लोगों के साथ खड़े हैं। और इन
Excise policy for the financial year 2022 और 23 जो है कल इंट्रोड्यूस की गई, जिसमें भारी तादाद में Jammu Kashmir में जो है वाइन शॉप खोलने का जो है एक प्रपोजल दिया गया है। आपको बता दें कि इससे पहले भी जब एक्साइज पॉलिसी आई थी तो उसका काफ़ी विरोध प्रदर्शन हुआ था, क्योंकि धार्मिक स्थल जो थे उसके बाहर भी जो वाइन शॉप थी वो खुलने जा रही थी, लेकिन जम्मू की जनता ने, बहुत से लोगों ने इसका प्रदर्शन किया था और कुछ एरियाज़ में वाइन शॉप नहीं खुल पाई थी। लेकिन कल जो एक आदेश आया है जिसमें से आ, कुछ वाइन शॉप जो है कश्मीर में खुलेंगी और मेजॉरिटी जो वाइन शॉप है वो जम्मू में खुलेंगी। तो क्या ये एक साजिश चल रही है कि जम्मू को अब एक वाइन यूटी बनाया जा रहा है या अल्कोहल यूटी बनाया जा रहा है? क्या महज एक यही ज़रिया रह गया है रेवेन्यू जनरेट करने का? ज़्यादा बातचीत करने के लिए मेरे साथ मौजूद है Raman Bhalla जी, इनसे बातचीत करते हैं। सर, आप किस तरीके से देखते हैं जो कल एक wine policy sorry excise policy आई है, तो क्या ये महज एक ही वे है एक रेवेन्यू जनरेट करने का? क्या टूरिज्म नहीं है? क्या और ऐसे रास्ते नहीं है जिससे हम रेवेन्यू जनरेट कर सकते हैं?
ये भाजपा को मुबारक है कि उन्होंने जम्मू में बहुत बड़ा तोहफा दिया गिफ्ट के तौर पे, और सारी Jammu Kashmir की जनता उनको मुबारकबाद देती है। और सबसे ज़्यादा दुकानें जम्मू में पचास के करीब खोल के रख दी। शायद वो इसी से खुश है कि हमने कश्मीर से नंबर गेम ज़्यादा बढ़ा दी, लेकिन पहले ही कितनी थी मैक्सिमम, अगर सत्तर साल में भी बात करें, जो बात करते थे सो उससे ज़्यादा नहीं थी। आज जब से इनकी सरकार है डबल से डबल हो रहा है और ये पचास ज़्यादा खोल रहा है। जम्मू तो मंदिरों का शहर है, इसमें हम समझते हैं कि अगर अल्कोहल पूरी तरह से बंद नहीं हो सकता, तो जब तक ये अपोजिशन में थे तो जम्मू मंदिरों के शहर के नाम पे दुहाई लगाते करते करते थे कि यहाँ पे भाजपा किस ढंग से यहाँ पे शराब की दुकानें बंद हो, लेकिन आज वही खोलने के लिए जा रहे हैं। लोगों को इनके कथनी करने का फ़र्क पड़ गया, असर मालूम हो गया। है तो धार्मिक के ठेकेदार जम्मू ने तो सब लोगों ने इनको पूरी ताकत यहाँ पे दे दी, और जितनी ताकत इन लोगों को दी उतनी ही ताकत से इन्होंने Jammu Kashmir के अवाम का गला घोट दिया, चाहे वो सियासी हो, स्टेट को तोड़ के यूटी बना दे, और उसके बाद नौजवान जो हो, जो कल तक प्राइवेट सेक्टर में भी काम किया करते थे, आज तो प्राइवेट सेक्टर से भी नौकरी से वंचित यहाँ पे हो गए, और सबसे ज़्यादा अनएम्प्लॉयमेंट रेट अगर हुआ तो Jammu Kashmir में हुआ। तो ये रेवेन्यू जनरेट करने का हर मसले में टैक्स टेररिज्म क्रिएट करने की बातें यहाँ पे करते थे, और Jammu Kashmir का अवाम इससे काफ़ी प्रभावित हुआ। ये जन विरोधी नीतियों के तहत ही शायद जम्मू में ये भी आता। ये आम लोग, चाहे वो सैरगाह करने वाले हैं, ये टॉक ऑफ द सिटी है यहाँ पे है कि लोग किस ढंग से इनसे उम्मीद लगा के बैठे थे। आज भाजपा चुप क्यों है? भाजपा के सांसद चुप क्यों हैं? आज जितेंद्र सिंह जी जवाब तो दे बनता उनका, हम तो अपोजिशन में, हमारा तो आदमी कोई नहीं, लेकिन सवाल एक बतौर नागरिक तो हम कर सकते हैं कि इतना करने के बावजूद, इतना जो जम्मू के ऐसे हालात पैदा होने के बावजूद आज लोगों को, नौजवानों को नशे ऑलरेडी सब लोगों ने मिल के say no to drugs and yes to health, उस पर ऑलरेडी हम उस
और ऑलरेडी ऑलरेडी नार्को टेररिज्म जो है इतना ज़्यादा बढ़ गया है।
और इतना ज़्यादा बढ़ गया और उसी में इजाफा यहाँ पे कर दिया। जब हम सब लोग कलेक्टिवली कंपेन चला रहे हैं कि किसी ढंग से नशा मुक्त यहाँ पे हो जाए, पूरा नहीं तो कम से कम एक सिस्टम अभी दूसरा खोलने की ज़रूरत क्या है, रेवेन्यू किसी और तरीके से भी हो सकता था। और यहाँ पे ही आज ट्रांसपोर्टर के हालात देखो कि ट्रांसपोर्ट सेक्टर को भी बीस साल के बाद गाड़ियाँ हटानी पड़ेंगी, तो गरीब आदमी, गरीब ट्रांसपोर्टर कहाँ जाएगा? उसके लिए क्या रोज़गार का अल्टरनेटिव साइड प्लान यहाँ पे दे दिया, उनको रिहेबिलिटेट करने की बात की, कोई पॉलिसी उसमें देखी ताकि वो उन बच्चों, वो उन लोगों का गुजारा भी फैमिली का वो कर सके। ऑलरेडी ही कोरोना की आड़ में लोग यहाँ पे बैठ चुके हैं, इकनॉमिकली ज़ीरो हो चुके हैं, उनके पास कोई साधन नहीं कि जिसके बाद दोबारा वो अपने पाँव में खड़ा हो पाए। और उसी साथ में एक्साइज पॉलिसी का आना, डीलिमिटेशन का नया एक ऐसा माहौल तैयार करना कि लोग घर घर एक एक भाई जो पहले बिल्कुल साथ रहा करते थे, गुज्जर बकरवाल पहाड़ी आपस में लड़ाई करने का माहौल बना दिया, जम्मू वर्सेस कश्मीर एक दूसरे के सामने खड़े हो गए। आज डीलिमिटेशन का वो नाम्स, वो पैरामीटर्स कहीं अडॉप्ट नहीं किए, घर घर में तबाही हो रही है।
सर मैं एक डीलिमिटेशन पे सवाल पूछना चाहूँगी, जैसे दो महीने का एक्सटेंशन मिलता है, आपको लगता है कि थोड़ा अनकॉन्स्टिट्यूशनल है, क्योंकि एक ऑटोनॉमस बॉडी है, ठीक है, उसमें किसी की इन्वॉल्वमेंट नहीं होती है, ऑन their own सारे डिसीजन लेती है, लेकिन इसी बीच में जब कुछ इस तरीके का ऑडियो क्लिप्स वायरल हो जाते हैं जिसमें कहते हैं कि कॉन्स्टिट्यूंसीज को मिला दिया।
जब इन्होंने पूरा इन्होंने पूरी कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज़ को बुलडोज भाजपा ने किया है। कहीं पे भी आप दारा, कोई भी दारा देखो, ऑडियो का रिलीज़ होना, संज्ञान क्या ले लिया डिलिमिटेशन कमीशन, क्योंकि जो प्राइम मिनिस्टर साहब ने अपने उच्च स्तर की मीटिंग घर पे बुला के, जिसमें चौदह पार्टियों की मीटिंग थी, सब नेता वहाँ थे, सारे चीफ मिनिस्टर थे, पुराने फार्मर, उसमें बात यहाँ पर रखी थी कि डिलिमिटेशन के बाद पूरे ट्रांसपेरेंट वे से होगा। लेकिन जो बात तो पहले ही लोगों को शक था कि ये पॉलिटिकल वेंडेटा के तौर पर कॉन्स्टिट्यूंसी बना रही है, कहीं पे वोटर का लिहाज है, कहीं पे पॉपुलेशन देखी, कोई कॉन्स्टिट्यूंसी आज भी पचास हज़ार है, आज भी गांधीनगर के दो करने के बाद एक एक लाख बतालीस हज़ार, दूसरी एक लाख बहत्तर हज़ार, तो फिर दो करने का फ़ायदा क्या था? आज सुचेतगढ़ को जिस ढंग से लोग सड़कों पे यहाँ पे हुए हैं, सड़कों पे वहाँ पे लगातार प्रदर्शन कर रहे हैं, आज भी जारी है। जिन लोगों को इनसे उम्मीदें यहाँ पे थी, आज रिफ्यूजियों की ओपन कर दें, आज नाटी सिख बरादरी के से कमिटमेंट की थी, कश्मीरी पंडितों के लिए कमिटमेंट की थी, तो ये किस ढंग से यहाँ पे क्या क्या जम्मू रजौरी या पुंछ इसको अनंतनाग से जोड़ना, आप एक सेक्रेट और एक्स्ट्रा कर देते। आज भाजपा जो कल तक दावे करती थी जम्मू को स्टेट का बनाना, अपने लेवल पे डिपेंड करना, तो आज उनको कश्मीर के हवाले कर दिया भाजपा अनंतनाग के। हमारे लिए तो सारे बराबर हैं, लेकिन किस ढंग से क्या रजौरी पुंछ के लोग इसके लिए तैयार हैं कि कौन से पैरामीटर थे, कौन सी चीज़ों को स्टेक होल्डर्स को कॉन्फिडेंस में लिया गया। अब सिर्फ इसी ढंग से, क्योंकि इस ढंग से डीलिमिटेशन कमीशन की रिपोर्ट चाहेगी कि इतने ऑब्जेक्शन आ जाएं किसी ना किसी ढंग से विलंबता होती रहे और चुनाव लेट हो। हम चाहते हैं कि चुनाव करा अगर अमित शाह जी ने कहा था डिलिमिटेशन कमीशन के बाद फौरी तौर पर चुनाव होंगे, उसको समय तो टाइम तो कर दे, सात सीटें बढ़ानी थी, कितना एक्सटेंड करके दो दो साल से ढाई ढाई साल लगा दिए।
और ये देखो कितना डिले होता जा रहा
साफ जाहिर होता है कि भाजपा को आईना सामने दिखाई दे रहा है और अभी पांच स्टेटों में जो चुनाव है उससे भी आईना दिखाई दे देगा। आज लोग महंगाई की मार झेलते झेलते तंग आ चुके हैं, रसोई चलना मुश्किल हो गया, किचन की बजट साहब भी सारी तहस नहस हो गई, नौजवानों को कहीं रोज़गार नहीं, प्राइवेट सेक्टर में कोई नहीं आया। आपने पूरे Jammu Kashmir के ट्रेरी पूरा पैसा सरकार का बाहर कंपेन करने के लिए दुबई, महाराष्ट्र, बॉम्बे सारा कंपेन, बताओ लोगों को सामने बताओ उस जो आपने खर्चा वहाँ पे किया, कौन सा प्राइवेट प्लेयर Jammu Kashmir की धरती में यहाँ पे अपना इन्वेस्टमेंट करने के लिए आया? तो लोग जो उम्मीद लगा के बैठे थे, सिर्फ ये वाइट पब्लिसिटी लेते हैं अखबारों में, इनका प्रोग्राम अखबारों तक मौजूद है, कितना पैसा Jammu Kashmir के लगने के लिए। आप मार्च के बाद देखो सारा पैसा लैप्स होता है, इतनी कंडीशनें लगती हैं, ज़मीनी सतह पे तो नहीं, हम तो वो महसूस करेंगे जब ज़मीनी सतह पे नौजवानों को रोज़गार मिलेगा। हम लोगों ने जो आर ई टी स्कीम लगाई थी, आर ई टी टीचर जो लगते थे छः साल के बाद पक्के हो गए, फास्ट ट्रैक सिस्टम लगाया था कि लोग फौरी तौर पे फास्ट ट्रैक में रिक्रूटमेंट यहाँ पे होगी, सेल्फ हेल्प ग्रुप बनाए थे, इन लोगों ने सब चीज़ें तहस नहस कर दी।
और ऊपर से देखें तो जवानों पे लाठियां बरसाई जाती हैं।
तो बिल्कुल हमने बड़ी कड़ी निंदा की है।
पहले ये, ये सर, पहले ये पोस्ट निकालते हैं, वहाँ से रेवेन्यू जनरेट करते हैं, पोस्ट अपनी मर्जी आए तो विड्रॉ कर लेते हैं, अगर धरनों पे उतरेंगे तो लाठियाँ खाएंगे, मतलब युवा जाए तो जाए कहाँ पे?
ट्रांसपोर्ट ट्रांसपोर्ट सेक्टर में भी बार बार ड्राइवरों की पोस्टें निकालनी, फीसें इकट्ठी कर ली, सत्तर हज़ार करोड़, सत्तर करोड़, बीस करोड़ या बीस लाख जितना, फिर उसको रद्द करते हैं। तो लोग जो ऑलरेडी अनएम्प्लॉयमेंट में हैं उस घेरे में, उसे आप जेब से पैसा भी निकलवाते हो, वो बेचारे। और कल पीएचई वाले जिस ढंग से लाठीचार्ज किया, मिनिस्टर साहब के पास गए, उनको अगर वहाँ पे होते तो उनसे बात करते, वो अपने ही बच्चे हैं, हम लोग इनके साथ खड़े हैं, हमने को फ्रंट पे आया कांग्रेस लीडरशिप इन बेरोजगार नौजवान, चाहे बीएसएफ वाले हो, सीआईएसएफ वाले हो, इन लोगों के साथ खड़े हैं और इनके साथ पीएचई के डेली। अब मुश्किल घड़ी में भी ये वाल खोलते हैं, सुबह हो रात को हो। आज तक उनका जो पिछले छः साल पहले स्ट्रीम लाइन यहाँ पे किया था, अब तो सरकार में भी रहे, सरकार से बाहर भी हो गए, अब डबल इंजन की सरकार है, उनको बात करने के बजाय प्यार से बात करते, उन पर लाठियों के ज़रिए अपनी बात रखने का हक भी उनसे छीन लेते। तो इस ढंग से, जिस ढंग से बीएसएफ वालों ने भी इस मिनिस्टर साहब के एक बार धरना दिया, आजकल पीएचई वाले अपनी बात रखने के, पंद्रह फरवरी को उनकी मीटिंग होनी थी, क्यों मीटिंग नहीं यहाँ पे हुई? क्या नौजवान को जो पीएचई वाले अपने जिस ढंग से मेहनत यहाँ पे करते हैं, हम सब लोग कांग्रेस की लीडरशिप इन लोगों के साथ है। समय का इंतज़ार करें, जैसे ही वक्त आएगा हम लोग इनके साथ खड़े रहेंगे और इनकी जायज़ मांग को फौरी तौर पे एलजी साहब से रिक्वेस्ट करेंगे, फौरी तौर पे कंसीडर करके इस इशू, इस चैप्टर को ख़त्म कर दिया जाए। अब ज़्यादा देर तक नहीं कि लोग सड़कों पर ही प्रदर्शन करते रहें।
तो जैसे आपका एक लंबा जो है एक्सपीरियंस है पॉलिटिकल इसमें लाइन में, तो आपको क्या लगता है आने वाले टाइम में पॉलिटिकल फ्यूचर क्या होने वाला है Jammu Kashmir में?
Jammu Kashmir Kashmir में badlav aayega, भाजपा का supda saaf होगा। ये Jammu Kashmir की आम अवाम ने मन बना लिया, क्योंकि मन सिर्फ कांग्रेस अपने लोग नहीं, आज रिफ्यूजी जो लोग थे, जो इनके अंधभक्त थे, इनके बहकावे में आके इनको सत्ता तक पहुंचा गए। और वहाँ पे लोगों को ये उम्मीद थी कि मनमोहन सिंह ने पच्चीस लाख का पैकेज दिया है रिफ्यूजियों को और पाँच लाख एक्स्ट्रा जब जॉइंट पार्लियामेंट्री कमेटी के लोग आए, हर एक रिफ्यूजी को तीस लाख रुपया मिलेगा। प्राइम मिनिस्टर की कमिटमेंट थी, आज प्राइम मिनिस्टर एक हो या दूसरा प्राइम मिनिस्टर है, उस कमिटमेंट को पूरा करना होता है। ये कैबिनेट का ही रिकमेंडेशन थी। जब उनको साढ़े पाँच लाख रुपया दे दो आप और बंद कर दो, ये कांग्रेस का दबाव था कि दो महीने एक्सटेंड कर दिया, वो उन लोगों को भी पूरा क्लेम नहीं मिला। आज वो रिफ्यूजी भी तड़प रहे हैं, वो भी बेसब्री से इंतज़ार कर रहे हैं कि अब चुनाव के दिनों में आप नेता वोट मांगने के लिए आए, हम उनको जवाब देंगे, जमहूरियत ढंग से डेमोक्रेटिकली देंगे, बटन दबा के देंगे, जिस ढंग से हिमाचल के लोगों ने दिया। भाजपा की सत्ता थी, भाजपा के बड़े बड़े प्रचार करने वाले स्टार कंपेनर थे, लेकिन उनके हाथ से वो छीन लिए और कांग्रेस के हक में वोट दिया। लोग आज मन बना चुके हैं कि आज किस ढंग से भी यहाँ पे हो, इनका भाजपा का बदलाव कांग्रेस ही कर सकती है। और कल बड़े फार्मर चीफ मिनिस्टर का बयान भी आपने सुना होगा कि उसका मुकाबला करने के लिए कांग्रेस को ही सपोर्ट करना है।
बहुत बहुत धन्यवाद आपका। ये थे हमारे साथ Raman Bhalla जी, जिनसे हमने बातचीत की तमाम जो भी इश्यूज Jammu Kashmir में चल रहे हैं। और आपकी क्या राय है कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। Angelina Stephen, camera person Rukhsar Khan के साथ स्टेट।